हालो दोस्तों टैक्स पर वेल्ट में आपका स्वागत है साम के फैनेंसियल न्यूज के साथ हम फिर से लाइव है घर से कोरोना वारस का इंपक्त तो अपने मार्केट में देखी लिए होगा सेंसियल नीचे है मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है जिनकी स्टॉक होल्डिंग हो जो होल्डिंग वाले और मीचुल फंड वाले उनके स्टॉक के भी क्या हालात हैं कहने की जरूरत नहीं है अभी तो कह 3610 पॉइंट पर बंद हुआ 1135 पॉइंट नीचे यानि कि सुमझ में मार्केट भी रुक गया था सेंसरेक्स में इतनी ज्यादा गिराव और चीकि सरक्ट लग गया था खैर आगे बात करते हैं आटो सेक्टर का परफॉमेंस और भी बुरा है वो तो और भी बुरी तरह से जूज रहे हैं इस कोरोना वारस की चपेट में हैं तो आटो सेक्टर का जो परफॉमेंस था हो काफी बुरा रहा है अब फिचकल एयर की बात करते हैं जो हमारा एयर क्लोजिंग है 31 मार्स को होता है उसे बढ़ा के 31 जून कर दिया गया और नए साल 2021 के लिए 1 जुलाई से 31 फर्स मार्स तक का ही एक एयर रखा गया है इंटरनेट की बात करें इंटरनेट जिसमें हम भी आज काम कर रहे हैं घर से हर कोई काम कर रहा है इंटरनेट की जो इंडिया में हाला था वो भी अच्छे नहीं वो काफी स्लो हो गया है क्योंकि कहा जा रहा है कि यूजर बेस ए किस के लिए वो 4% होगा यानि कि जो GDP आपकी रहेगी वो 4% के आसपास रहेगी वो उनका मानना है जो कि कोरोना वायरस के इंपक्ट की वैसे इसको रिवाइस कर दिया गया आधित पूरी जी ने कहा है कि cash flow की मुसीवत से market जूच रहा है हमें immediate rate cut पे ध्यान देना चाहिए इस से हमें problem बर सकता है दूसरी जरब नौकरी की बात करोना वायरस फिर से restaurant market पूरी तरह से बंद है close है अगर मैं बात कुरता है 75 district में तो अल्यडी lockdown हुआ पड़ा है कहा जारा 7.3 million job खत्रे में यानि बहुत बड़ा नंबर है आप नौकरी की अगर हम बात करें तो वहां पे गौर्णन ने बैंक से कहा है कि देखिए liquidity पर ध्यान दीजिए और corporate को loan देने में ज़्यादा दिक्कत ना करें और liquidity maintain करें क्योंकि liquidity अवे सबसे बड़ी issue है corporate के लिए EMS की OPD को 24 मार्स तक के लिए बंद कर दिया गया है IGN अपने two-third two-third जो उनके outlet है उन्हें बंद कर दिया है क्योंकि उनका कहना है कि coronavirus की वेज़ से outlet पे भीड नहीं है उसको run करने का जो operation cost है वो ज़्यादा है उन्होंने से बंद कर दिया CB ने भी बहुत कुछ कहा है सेवी ने आज एक notification जारी करते हुए कहा है कि compliance norms को उन्होंने ease किया है NCDs के लिए CP और debt के लिए जो listed है तो overall गर मैं बात करो तो market तो बहुत panic है market अभी भी नीचे जाता जा रहा है global market के पूरे जो भी पुरजोर कोसिस कर रहे है market को थामने के ल बात करें तो USB बहुत कोसिस में लगा है किसी भी तरह से market को रोकने के लिए लेकिन कहीं उसमें सफलता उसे दिक नहीं रहे तो overall अगर मैं मैं बात करो तो भी आने वाली कुछ दिने ऐसे ही चलने वाले क्योंकि ये lockdown खोश सकता है जैसा कहा जा रहा है ये अभी चलेगा क्य झाल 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 झाल